नमस्कार ABC चनल में आपका स्वागत है मैं हूं सक्षिन स्रिवास्तोर आप मेरे साथ देखेंगे आजमगर से जुड़ी खबरें आए न जड़ना लेते हैं आज की खास खबरों पर कर्तांपुर आजमगर अद्मिशन ओपन फॉर नुज सेशन दर्सरी टू क्लासेज 9 एंड 11 साई इंटरनेशनल स्कूल पूरा पांडे भदुली बाजार आजमगर अफिलेटेट टू आई-C-S-A न्यू देलही अद्मिशन ओपन फॉर नुज सेशन दर्सरी टू क्लास 9 एं 11 वेदान्ता स्कूल आफ दर्सिंग एंड पैरामेडिकल साइंस लछी रामपूर आजमगर अजमगर के कंधरापूर क्षेत्र स्थिच सेट एम आर जैपूरिया स्कूल में बीजेपी की कलस्टर बैठक में पहुँचे मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने 24 के लोकसभा चुनाव में जीत के लिए मंत्र दिया। आजमगर सहित पूर्वांचल के यादव वोटरों को साधने में मध्यप्रदेश के चीफ मिनिस्टर का यह दौरा काफी एहम माना जा रहा है। क्योंकि यादव वोटरों का अधिकतर जुकाव समाजवादी पार्ट को अपने पक्ष में जोडने की है। भाजपा अपने मिशन में कितना सफल होगी यह तो 2024 के चुनाव परिणाम बताएंगे। समाजवादी पार्टी का गड़ माने जाने वाले आजमगर में मीडिया से बातचीत करते हुए MP के CM मोहन यादव ने कहा कि BJP के अखिल भारतिय प्रवास के अंतरगत कार्य करताओं के साथ तीन अलग-अलग बैठक में शामिल हुआ हूँ। लगातार तीसरी बार मोधी की सरकार बनाने के लिए हम लोग कृत संकल पित है। भले ही मैं एक बड़े राज्य का मुख्य मंत्री हूँ। लेकिन मूल रूप से एक BJP का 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 कार्य करता हूँ। राश्य अध्यक्ष ने अलग-अलग नेताओं के लिए प्रवास बनाए हैं। उसी के क्रम में मैं आजमगड यूपी में हूँ। लोकसभा क्षेत्र में लोकसभा प्रभारी सयोजक से लेकर अन्य लोगों को जो जिम्मेदारी दी गई है। जो कार्य क के लिए बोड़ी एक चेहरा बन खर सामने आया है। लगातार तीस्री बार सलकार बनेगी। सभी कार्य करता अपने संग्धन की जिम्मेदारियों का निम्मेहन कर रही है। और जैसे ही लोकसभा के मशीन की घोर कंडिशन सभी कार्य करता अपने उदेशों की फूर्ती में लग जाएंगे, हालांकि मीडिया से बात्चीफ के दौरान भाज़पागवारा यादव वोट्रों को साधने के सवार पर MPKCN बचते नजर आए लेकिन मूल मेरा कार्यकरता भाव है इसनाते से राष्टी अद्यक जीने हमारे कुछ प्रवाज बनाये अलग अलग स्थानों पर जाने के उसी सिलसले में आज मैं आजमगड यूपी में हूँ और मुझे इस बात की प्रसंदता आए कि हमारे अपने स्रेणी सा कार्यकरता जा एत्तिनते प्रसंदता है कि हमारा अपना उत्तर देश का भाजपा का संगठन बहुत कुछलता के साथ अपने जो जो उनको उत्तर दैत दिया है उसका निर्वन कर रहा है और खास हम सब देख रहे हैं कि उत्तर देश तो पूरे देश को लीड कर रहा है अध्या के कि नगिन मोदी जी का चेहरा सब के सामने आया है इसलिए पूरे देश की लगबक सो क्रोड से ज्यादा के आबादी की मतदाता सब तै कर चुके हैं कि तीसरी बार फिर मोदी सरकार मैं उम्मित कर रहा हूं कि जिस पतार से समय चल रहा है आज के इस दोर में निश्वत रू करता अपने अपने उद्देश की कोटी के लिए लगे हैं चोदरी जी और बाकी कार्यकरता यहां मुझूद है मैं आपका भी अविनन्दन करता हूं चुकि आजमगड मेरा पहला प्रवास है और जब भी पार्टी जहां बुलाईगी हम सदेवतत्तर हैं ऐसा माना जा रहा इसी कार्यकर्म में संभी लिए बहुत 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 देने लाएं आजमगड के बरदह ठाने की पुलीस ने बीते आठ फरवरी को शेत्र के बेलवाना गाव के समीप सोनहरा गाव के पूर्व प्रधान रणविजय यादव उर्फ रन्नों की गोली मारकर हत्या के मामले मे आरोपिक छे लोगों को मंगलवार की सुबह बर्रा मोर से दबोच लिया एक आरोपिक की निशान देही पर पुलीस ने कमालकुर बेलवाना मार्क से घटना में प्रयुक्त 315 बोर तमंचा और जिन्दा कार्तूस वा खोखा बरामत किया है आठ फरवरी की शाम मार्टीन गंज बाजार से सबजी खरीद कर बुलेट से घर लोट रहे सयद बहाउद्दीनकुर सोनहरा गाव के पूर्व प्रधान रणविजय यादफ उर्फ रन्नों की गोली मारकर हत्या कर दी गई घटना का कारण पुरानी चुनावी रंजिश बताई गई मामले में मृतक के चचेरे भाई चंदेलाल यादव की तहरीर पर गाव के विपक्षी महेंद्र यादव, विरेंद्र यादव, फुर्तीलाल यादव, सुरेश यादव, रामगनी यादव, छोटेलाल यादव और शर्मिला यादव के खिलाफ साजिश कर हत्या करने के पुलीस आरोपितों की तलाश में जुटी जनपद आजमगड में देशी शराब, विदेशी मदिरा, बीयर की फुटकर बिक्री की दुकानों वो मॉडल शॉप के व्यवस्थापन के लिए मंगलवार को दूसरे चरण की इलोटरी निकाली गई। वरिष्ट प्रशासनिक अधिकारियों के निर्देशन और जिलास्तरिय चयन समिती की निगरानी में संपूर प्रक्रिया संपन्न हुई। डिप्टी 21 कमिशनर आनंद प्रकाश ने बताया कि जिले की शराप की दुकानों को नवीनी करण की प्रक्रिया के लिए आपकारी विभाग की ओर से सभी लाइसेंस धारकों को निर्धारित फीस जमा करने के निर्देश दिये गए थे। उधर मंगलवार को दूसरे चरण की इलोट्री प्रक्रिया संपन्न की गई है। प्रखंग चरण के अंतरगत अवशेश बची 32 दुकानों का इलाट्री के माध्यम से आवंटिन किया गया है। दूसरे चरण में 13 दुकानों पर आवेदन प्राप्थ हुए इन 13 दुकानों का आवंटिन किया गया है। जिसमें देशी की 21 दुकानों में 8 आवेदन, विदेशी मदिरा की 5 दुकानों में 4 आवेदन, भां की 6 दुकानों में मात्र एक आवेदन प्राप्थ हुए जिसमें देशी की 21 दुकानों में 8 पशाज़ी मदिरा की जा रही है और यही आज की लाटरी का पूरा निचोड़ था तो इसको आज संपन करवा लिया गया है और आगे जो दुकाने बची हैं इनको आगे जैसे जैसे साशन के निर्देश मिलेंगे उसी के आधार पे इनको विवर्थित कराए जाएगा जिलाधिकारी विशाल भारदवाजव पुलीस अधिक्षक अनुराग आर्य की अध्यक्षता में हरियोद कला केंदर में उत्तर प्रदेश पुलीस में आरक्षी नागरिक पुलीस के पदो पर सीधी भरती 2023 की लिखित परीक्षा को नकल विहीं शांतिपूर्ण धंग से संप की भरती 2023 की लिखित परीक्षा का आयोजन 17 फरवरी एवं 18 फरवरी को विभिन परीक्षा केंद्रों पर दो सत्रों में 68 परीक्षा केंद्रों पर आयोजित की जाएगी जिसमें कुल 31,944 प्रती पाली अभ्यर्थी सम्मिलित होंगे उन्होंने बताया की जनपद में निर्धारित 68 परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा की सुचिता बनाये रखने, परीक्षा केंद्रों का निरिक्षन करने एवं शांती विधिव्यवस्था सुनिश्चित करने व परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा सामगरी पहुचाने हे स्टाटिक मजिस्ट्रेट अपनी देखरेक में शुचितापूर्ण धंग से परीक्षा को संपाधित कराएंगे। से दूरी को ध्यान में रखते हुए कोशागार से उक्त सामगरी प्राप करना सुनिश्चित करेंगे। परीक्षा केंद्र व्यवस्थापक परीक्षा केंद्र में परीक्षा सकुषल संपन्न कराये जाने हेतू सभी व्यवस्थाओं के लिए उत्तरदाई होंगे। वे परीक्षा में पूर्ण की जाने वाली सभी तैयारी सुनिश्चित कराएंगे तथा परीक्षा संबंधी सामगरी का सुरक्षित रखरखाव सुनिश्चित कराएंगे। उन्होंने पुलीस के अधिकारियों को निर्देश दिये की अभ्यर्थियों की फ्रिस्किंग ठीक से कराएंगे। इस अवसर पर अपर जिलाधिकारी प्रशासन राहुल विश्व कर्मा ने विस्त्रित जानकारी प्रदान्च। प्रदिबाग करेंगे। इसे तुप पूरे जनपत को 23 सेक्टरों में बाटा गया है। इसमें जो भी एजनसिया इंवाल्व हैं जो भी विभाग इंवाल्व हैं सभी के उच्चादिकारीों की मीटिंग बीम साहब और एस्पी साहब द्वारा ली गई है। और सभी को पारदर्शी सुचितापूर्ण परिशा संपन कराया जाने के निर्देश दिए गए हैं। इसके अत्रिक्त हमारी जो सतरक्ता एजनसिया हैं वो भी लगी हुए हैं राउंड दक्लॉक और किसी भी तरह की कोई भी संदिक्त सिटियों पर हम लोग लगाता नजर रगते हैं। भारतिय जन्ता पार्टी की लोगसभा क्लस्टर बैठक सेट एम आर जैपुरिया स्कूल कंधरापूर में हुई। आजमगड लोगसभा क्लस्टर में लोगसभा आजमगड सदर, लालगंज, सलेमपुर, घोसी, बलिया की लोगसभा चुनाव प्रबंधन समिती, जिलाध्यक्षगर्ण, विधान सबा सयोज़त, विधान सबा प्रभारी और सांसद, विधायक, ब्लॉक प्रमुक, जिला प अतिथी भाजवा प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र सिंग चौदरी रहें, मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश डॉक्तर मोहन यादव ने संबोधित करते हुए कहां कि भाजपा का वोट प्रतिशत बढ़े, लोग भाजपा से जुड़े इसके लिए पूरे देश में दौर गए थे, आजमगड और उत्तर प्रदेश से मेरा विशेश रिष्टा भी है, मैं अपने पुर्खों की धर्ती पर परिवार के बीच आकर अत्यंत आनन्दित हूँ, कहां कि लगातार तीसरी बार मोधी सरकार बनाने के लिए हम लोग कृत संतल पित हैं, भले ही मैं ए एक बड़े राज्य का मुख्य मंत्री हूँ, लेकिन मूल रूप से एक बीजेपी का कार्य करता हूँ, राश्य अध्यक्ष ने अलग-अलग नेताओं के लिए प्रवास कार्य क्रम बनाए हैं, उसी के क्रम में मैं आजमगड यूपी में हूँ, आगामी लोकसभा में अयोध्या में राम मंदर के प्रान प्रतिष्ठा के बाद जो द्रिश्व बन रहा है, वह विकास का नया किर्तिमान बना रहा है, 100 करोर से ज्यादा की जनसंख्या के लिए मोधी एक चहरा बन कर सामने आए हैं, लगातार तीसरी बार उनको प्रधान मंत्री बनाने के ल जिला अध्यक्ष, लोकसभा सयोजक प्रभारी से चुनाव की तैयारी का जायजा लिया, वह समीक्षा किया, सभी जन प्रतिनिधियों को दायत्व बोध कराया, तथा सभी को अपने विधान सभा, क्षेत्र ब्लॉक, क्षेत्र या नगर क्षेत्र जो भी उनकी जिम्मेदा हैं कि भाजपा वहां पर सबसे ज्यादा वोट पाएं। गुच, अंग वस्त्र और वन दिस्ट्रिक वन प्रडक्ट की ब्लैक पॉटरी देकर सभी अतितियों को सम्मानित किया। इस अवसर पर भाजपा प्रदेश अध्यक्ष चौधरी भूपेंडर सिंग, प्रदेश उपाध्यक्ष पूर्व सांसद नीलम सोनकर, प्रदेश महमंत्री भाजपा गोरकपुर क्षेत्र के प्रभारी गोविंद नारायन शुकला M.L.C. क्षेत्रिय अध्यक्ष सहजानन राय, उत्तर प्रदेश सरकार में, क्रिशी मंत्री आजमगड जिला के प्रभारी मंत्री सूर्य प्रताप शाही, खेल मंत्री गिरीश यादव, परिवान मंत्री दयाशनकर सिंग, उर्जा मंत्री अर्विंद कुमार शर्मा, दानिश आज आजमगर सांसद दिनेश लाल यादव, राज्य सभा सांसद नीरच शेखर, विधान परिशद सदस्य दारा सिंग चोहान, रामसूरत राजभर, रामविलास चोहान. जिला पंचायत अध्यक्ष मौ मनोज राय, जिला ध्यक्ष भाजपा लालगन सूरज प्रकाश श्रीवास्तव, जिला ध्यक्ष आजमगर सदर श्री कृष्ण पाल, जिला ध्यक्ष मौ नूपुर अगरवाल, जिला ध्यक्ष भाजपा बलिया संजय यादव सहित ब्लॉप प करना पर कोई काम पूर्माइज नहीं कोई आपसन नहीं है कोई सेकेंड आपसन नहीं है हमको या तो इदर आना या उदर जाना वो मुझे इस बात की खुशी है परमात्मा की क्रपा से कितना करिश्माई ने तो हमारे पास कली हमने देखा कतर के अंदर जिन तो पासी की सजा मिल गए थी वो खुशी खुशी वापस आए और उनका आवसे राजक प्जेक ने कहां कि हा हमने दिवी सजा कोट की सजा रोग तो एक एक निव्ति की जान की कीमत क्या होती किसी भी हमने तो या आपने तो दुमान का कितना बढ़ा अभियानापन में भी देखा यूद्या भगवान राम का रामराजी क्यों आ रहा पर भगवान का रामराजी आने के पीछे कारण क्या भगवान ने भी असंभोगों संभोग बनाया बगिर अयोग्जय की सेना लिजाए अपने जो उपलंत संसादन थे उस उपलंत संसादन की वल्वूते वो दुनिया की सबसे होई ताका तुमावण को आणाने का काम पराकरम किया रहा है यह प्राकरव और पुर्साफ का का उधारन भगवान गाम का है ऐसे ही भगवान कृष्ण का है कि अपने गाल वाल और बिल्कुल गोपल ब्रिंदावाद के मित्रों के सांग बिलकर करके कंस जैसी बड़ी सक्टी को परास्त करके अपना जो नंका वजाए लेकिन यह जो हम भ खुलाम होना पड़ा तो जब देश आजाद हुआ देश आजादी के बाद अपनी खुलेवा में सांस ले रहा है हमारी दुनिया के अंदर अच्छा ही बातने का मोका चालू हुआ और ऐसे मोके चालू होने में परमास्ता की द्यास ऐसे नेत्रत जो 24 घंटे और में सेवा क मेंडर कर रहे हैं अगर जोईस घंटे मेंडर कर रहा है हो किसी बात के लिए कर रहे हैं वो केवल एक लिए मेनत कर रहे हैं कि भारत का मान बड़े भारत का संबान बड़े सभान वता के लिए संसार के भारत की पैचान गना इस पूरा वसुदे खुकम-कम की बात करने के लिए इस प्रकाज से हमारी संस्कति हमारे विचारपुली के चलती रही है उस धारा को बनाए रहना यह हमसद की जवाब डाले है हमारे अपने गरगर को घुरवान गाम अगर मुस्करा रहा है तो यह हमारे भार जेता पार्टी करिकरता का संजल हमने हरे लिए जीवन से कर्ट मिटा करके सदको मामर जीवन को नियूंदम जो उटके आवस्टा वो सारी पूर्ती करते और सारी पूर्ती करते हैं खेवल बोटी को पुड़ा मकार नी उनका अपना जीवन का उदार्त देश जिसके वरोसे से समुची मानवता धेन्ने हो जाए तो मुझे लगता है आज की सवसर पर हम जब दुबारा या किवारा सुनों की दिसाम जाना है माननी मोदी जी की सरकार बनाने के लिए तो उसी स्टेप में हम ध्यान देखें आपको ध्यान होगा अगर नंबर 1 यह सरकार अगर मानी मोदी जी ने बनाई तो एक निरासा के दोर से सरकार बनाई थी चारों तरब बबंडर था चारों तरब रष्टाचार था किसा भाहूल था कि हमारा अपना आध्विश्वाल की हिलावा थी मन्मई सिंडि भोड ज्यानी मिद्वान सब कुष्ट लेकिन मन्मई सिंटि कैने लोक तंत्रह सबसे लचत और कहीं रहा को मन्मै सिंग के सब्सनी के समय था कि ब्रदान मंद्री और प्रदान मंत्री को कोई नीड़े करना हूँ तो पहले मां पूशन जा रहे हैं और उससे बढ़के दुर्धा कि तब होता है कि उनके द्वारा लाया जाए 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 उसको भाड़ करके को उनका तीसरा बेटा भेट देता है यह जो बजाद बनाएगा जाए लोग तत्र मे अज़्ड़ा बड़ी ताक्या अगर गई है तो परदान मंत्री के पद में और उसको कि प्रदान मंत्री को जिस पतार से दाइट ने आगया एक गरीब आपनी का बेटा देश का प्रदान मंत्री बन सकता है इसके लिए तो चंद्रसे का राजात ने आपने खुद का प्रतीक के नाते से हमारे प्रदार मंत्री दुनिया पर आगे उड़ाथ की प्रसंदता है कि मेरी प्रस्ट बीवी वी है कि हम बिल्कुर सामाले कारीकरता है चाहे मंत्री बनो चाहे मुख्य मंत्री बनो लेकिन कारेकर्टा जन्ता में से निकल के बन सकता है और भार्जेता पार्टी उसको बनाती है कि दिखाने वाला ना कोई समगन है आजमगर के पुलीस अधिक्षक अनुराग आर्य ने कानोन व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त बनाय रखने को लेकर दिये गए निर्देशों के क्रम में सोमवार की शाम को शहर कोतवाली प्रभारी शशी मौली पांडे ने पुलीस फोर्स के साथ मुख्य चौपव आसपास के क्षेतर में फुट मार्च किया इस दौरान अराजक तत्वों पर शिकंजा कसने को लेकर जगाजगा पुलीस फोर्स द्वारा चेकिंग की गई कालीन गन स्थित देशी शराब के दुकान पर पहुँच कर पुलीस ने वहाँ आने जाने वाले और उसके सामने जमावडा लगने वाले लोगों को चेतावनी दी शराब के सेल्समेन को भी अराजक तत्वों के आने को लेकर चेतावनी दी गई इसके साथ ही जगजगा वाहनों को रोग कर चेकिंग किया गया सड़क पर और बाजार में महिलाओं की सुरक्षा को लेकर संदिग्ध लोगों से पूच ताच कर उनको चेतावनी दी गई इस दोरान एक साथ पुलीस फोर्स को देकर लोगों में कौतुहल भी था और किसी घटना की आशंका को लेकर लोग आशंकित भी थे हालांकी पुलीस अधिक्षक के निर्देश पर निकली पुलीस यह सुनिश्चित करना चाह रही थी कि अराजक तत्वों पर लगाम कसी जा सके शहर कोतवाली प्रभारी शशिमौली पांडे के साथ एलवल पुलीस चौकी प्रभारी भी मौजूद रहे भारत जोडो न्याई यात्रा राहुल गांधी के नेतरित्व में 14 जन्वरी 2024 से मनिपूर से प्रारंभ होकर मनिपूर, नागालेंड, आसाम, आंध्रप्रदेश, पश्चिम बंगार, जारखंड, उरीसा, 36 कड होते हुए 16 फरवरी 2024 को उत्तर प्रदेश के चंदोली जिले में प्रवेश कर रही है, राहुल गांधी एवं भारत जोडो न्याई यात्रा के स्वागत में मंगलवार को जिला कॉंगरिस कार्याले आजमगड तयारी बैठक प्रदेश सचीव आजमगड प्रभारी अनीश खान के अध्यक्षता में संपन्न हुई जनपद आजमगड जिला कॉंगरिस कमेटी द्वारा अपने नेता के स्वागत में भारी संख्या में जनपद चंदोली में 16 फरवरी को पहुचेंगे जिला कॉंगरिस कमेटी के पदाधिकारी गण AICC PCC एवं वरिष्ट कॉंगरिस जन अपने शक्ती अनुसार गाडियों की व्यवस्था की है आजमगर से काफिला के साथ निकलने का निरने लिये है। 2024 में कॉंग्रेस की सरकार बनेगी इन समस्याओं को प्रात्मिक रूप से निप्तारा किया जाएगा इस नफरत के बाजार में मोहबबत का पैगाम लेकर निकले राहुल गांधी के साथ भारी जन समर्थन प्राप्थ हो रहा है जिसे वर्तमान भाजपा सरकार डर गई है जिस महासचीव एवं लोकसभा लालगन सुरक्षित के कॉडिनेटर घनश्याम सहाई ने कहा कि आगामी लोकसभा का चुनाव मजबूती से लड़ने के लिए काग्रेस बुथ एवं न्याय पंचायत स्टर के संगठन को और अधिक मजबूत करेगी है श्री सहाई ने कॉंग्रे से भारी संख्या में चंदॉली पहुंचे हैं इस अवसर पर कौशल कुमार उर्फ मुन्ना राय रमेश राजभर पूर्फ कार्यकारी जिला अध्यक्ष मुन्नु यादव राम गणेश प्रजाप्ती मुन्नु मौर्य रविकान त्रिपाथी मनोज कुमार सिंग अजीत रा राजभर, बिलाल एहमद सीमा भारती, किरन कुमारी, योगेंद्र यादव, रामानन सागर, शहजादे सिंग, राजदेव कनौजिया, अर्विन जैस्वाल, जगदमिका चतुरवेदी, ओम प्रकाश सरोज, प्रमोध यादव, आधी लोग उपस्थित रहे. आजमगर जिले के सराइमीर ठाना क्शेतर के कुरियाव गाव में भूमी विवात की रंजिश को लेकर दबंग पडोसियों ने पीडित को जमकर मारा पीता वजजान से मारने की धंकी देते हुए फरार हो गए पीडित ने इसकी शिकायत सराइमीर ठाना में की तो पुलीस पीडित का ही चालान कर दिया जिसके बाद मंगलवार को पीडित पुलीस अधिक्षक कार्याले पर पहुचकर दबंग पडोसी के खिलाफ कारवाई की मां की है पुलीस अधिक्षक कार्याले पर अपने परिवार के साथ पहुचे सराइमीर ठाना क्षेतर के कुरियाव गाव निवासी राधेश्याम राजभर का आरोप है कि बीते बारा फरवरी को सुब़ छे बजे के क्रीब जमीनी रंजीश को लेकर उनके पडोसी आबादी की भू पर मकान का निर्मान करा रहे थे विरोध करने पर सोती उनका लड़का रविंद्र लड़की रीना वरोली लाथी डंडे से उसे मारने पीटने लगे इसके बाद पीडित भाग कर अपने घर में घुसा तो दबंग पडोसी भी घर में घुसकर उसे मारने पीटने लगे ची पीडित का ही चालान कर दिया जिससे परेशान पीडित पुलीस अधिक शक कार्याले पर पहुंचा और मुकदमा दर्स कर दबंग पडोसी के खिलाफ कारवाई की मांगी खिलकी नहीं खोलना चाहिए तो आज आप इस पीस आप से मिले हैं हां जी क्या स्वासंदिया उन्हें उन्हें ने बोले कि जाईए मैं करवाई कर रहा हूं तो आपके पड़दार आपको मारे हैं हां जी कितने लोग गायल हुए गायल सर दो आदमी हैं क्या नम है तो आप इस पीस साब से मिले हैं हां जी क्या स्वासंदिया उन्हें उन्हें ने जाय है हम करवाई कर रहे हैं झाल झाल पुत्तर प्रदेश के 613 नर्सिंग और पेरामेडिकल कॉलेज में से 20 कॉलेज QCI रेटिंग में एश्रेणी प्राप्त कर बने मेंटर इंस्टिटूट आजमगर्ण मंडल और जिले का नाम रोशन कर वेदांता स्कूल आफ नर्सिंग और पेरामेडिकल साइंस लची रामपुर आजमगर्ण QCI रेटिंग में एश्रेणी प्राप्त कर बना मंडल का पहला इंस्टिटूट वाइफाई कैंपस, स्मार्ट क्लास्रूम, लाइफ प्रोजेक्ट से, स्पेशल प्लेस्मेंट से, स्कॉलर्शिप, सेपरेट हॉस्टल फॉर बॉयर्स एंड गर्ण्स एडमिशन या अन्य जानकारी के लिए संपर्क करें सर्वाप्या पॉब्लिक स्कूल निया अर्बियो ऑफिस हर्बंस पॉर आजमगर्ण अफिलिए तो CBSE Admissions open from classes nursery to 9 and 11 जहां है highly experienced faculty Advanced Labs Magnificent Library Huge playground with lush green campus Separate ground for green nursery Separate classes available for girls And boys We also organize Sports Music Smart classes And many more facility available Lifestyle furniture Belna Deen, Ajangad सभी प्रकार के furniture एवं Electronic सामानों की भरपूर रेंज उपलब हमारे यहाँ EMI की सुविधा 0% ब्यास पर उपलब Electronic सामानों में LED TV, Refresorator, Washing Machine, Air Conditioner, Air Cooler, Deep Freezer, Water Cooler, Mixer, Juicer, Iron, Fan, Induction, Battery, Inverter, Electric Geyser, Gas Geyser, आटा चक्की इत्यादी Furniture के सामानों में बेड, गद्दा, सिंगारदान, अल्मीरा, सोफा, टेबल, चैर, राट, स्टूल, संदीली, सीधी, डाइनिंग टेबल, जूला आगे शादी विवाह की हो तैयारी या ओफिस और घर के लिए सामानों की करनी हो खरीदारी पहुँचे लाइस्टाइल पर नीचक, बेलनाडी आजमगर्द, साइंट इनिशन स्कूल, पूरा पांडी, निकट आर्टियो ऑफिस, भदली बाजार आजमगर्द, आईसे से वोड न्यू डेली से मानेता प्राप, प्रते क्लास में स्मार्ट क्लास की ववस्था, सू ववस्थत, पासरिट्रीज, पूरे सिटी में वाहन के स्विधा, एडिश्मन ओपन, फॉर न्यू सेशन, नर्सरी टू क्लास 9th और 11th, साइंट इनिशन स्कूल, पूरा पांडी, निकट आर्टियो ऑफिस, भदली बाजार आजमगर्द, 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 आ